इनके लबे रंगी की इठावरें थी के जिसने हुमा कौसर जी पूछती हैं कि मेकप कौन-कौन से जाइज हैं और कौन-कौन से नजाइज हैं शादी में कौन-कौन से मेकप कर सकते हैं मुझे पर कोई इसी लिस्ट तो है नहीं कि जो मैं इस डिफाइन करनों को कि यह ना जाइज है और मुझे यह भी नहीं मालूम कि मेकप आपके होते किस किसम के और कौन-कौन से होते हैं क्योंकि वह पहले बात चला करती थी कि 16 सिंगार वाली लेकिन इस दौर में तो इस लग सिंगार बन गए हो उसमें कितने मेकप एड हुए कितने नहीं तो इसकी मुझे पर कोई इसी लिस्ट तो नहीं है अलबत्ता यह कि जो मैकप जाइज है यानि जिसके नाजाइज होने का यकीन नहीं है ना तो कंपनी की तरफ से इस चीज का अनौंसमेंट है कि इजहार मार किया जाएगा जैसे के पौडर वगेर है लिबिस्टिक है या और भी जो आपके आँखों पे लगाने के जैसा भी होता होगा मामला वो सब जाइज है जब तक उनके नाजाइज होने का यकीन नहों बाद लोग यह कहते हैं कि क्रीम इस्तिमाल नहीं करने चाहिए इसमे वो मिक्स है या फिर उसकी जो बहनाने की है जो उसके अंदर अजिज़ा मिले हुए हैं उस चीज़ के अंदर वो चीज शामल है कि हाँ इसमें यह चीजे मिलकर यह क्रीम बनी और उसमें वो नाजाइज चीज़ूरा गोगी वरना यह तहकी कि अगर किसी अदारे ने रिस कीन है कामिल ना हो कि हाँ इसके अंदर जो हमारे हाथ में चीजे ना पाक ही की अशिया से बनी हुई है तो उसका इस्तिमाल जाइज होगा अब रहा यह कि मैकप कौन-कौन से जाइज है तो उसके लिए मिनार्ज करते है कि कौन-कौन से मैकप है वो सभी जाइज होंगे जब कि आप किसी पर्टिकुलर मैकप का नाम ना बताएं कि यह जाइज है यह ना जाइज है हो सकता है कि आपको लिबिस्टिक वगेरा या निल पॉलिश के बारे में मालुम करना हो तो लिबिस्टिक का लगाना यह भी जाइज है इसमें भी कोई हरद नहीं है यानि शरीयत के है इसके बारे मगर इसकी परत क Moreover के उपर्जास मोटी जम जाती है और यह जो जोगे जाई होड़ों रुकावट्वेट प्या में और और कोईू ऑर बहुच्यांटिक के लिबिस्टिक लए यह नहीं और एक मसलह था है कि नील पॉलिश को लेका ज़िए नील पॉलिश लगाना चाहिए या नई यह नजाइज है उसके लिए भी मिना गायदा बेन कर दिया कि अगर इस चीज का यकीन हो कि इसके अंदर जो चीज मिक्स है वो नापाकी या नाजाइज तरीके से मिक्स की गई है या वो चीज जो शरीयत में हराम है उसको इसमें मिलाए गया तो वो नाजाइज होगी वरना लगाना शरां तो फिर इसमें कोई हरज नहीं होगा क्योंकि ये मैकप का मामला है मगर ये कि इसको लगाने के बाद जल्दी उतरती नहीं है अगर कोई खातून शादी में जाने या किसी प्रोग्राम में जाने के विज़ से इसको लगा ले और फौरान आने के बाद जब वो नमाज पढ़ेगी तो उसमें वजू में रुकावट पैदा हो जाएगी यानि उससे लगाने के बाद ये नाखून के अंदर पानी से नहीं पोचता है इसके लगाने से इसले पर इचाहिए उसका सबसे बहतर तरीका ये कि खातून अपने नाखून और मेहंदी लगा लिया करें उंगलियों पर नाखून पर चाहिए कोन वगएर रख लें रोज डेली भी लगा लें रात को तो उससे भी नाखून जो है वो लाल और सुर्ख हो पार्डर हो या जो भी आपके हों वो सब लगाना जायज और शादी में भी लगा सकते हैंब रहाए के मेकॉप लगाने के बाद उसका इजहार गेर मर्द पर अगर करे तो ऐससी सूरत में मैक अप जाइज होगा मगर ये जहार करना उसका गुना होगा मिसाल के तोर पर जर्म में गिरफ्ट जरूर होगी इसकी मगर यह कि उसका मैक अप से कोई वह ऐसा तालूग नहीं यह कि मैक उसको लगाना मना था यूट कि मैक अप लगाना जाइस था मगर उसका परदा से शरीयत में फर्द किया था तो अगर परदे में रहते हुए कोई लगाएं के घर में लगाया ये जहां जाती आ हुआ फावाती नहीँ है इनके रिश्टेदार खांदान की खातूर के अंदर इनको रहना है तो ऐसी सूरत में अगर लगाएंगी तो अरद नहीं है। ओर अगर में रहते हैं या घरुखर आले पुरनवार बनाया